वीडियो के स्टार्टिंग में मैं एक बात क्लियर करना चाहता हूं यार कि ना तो इस वीडियो में मैं आपको डेट्स बता रहा हूं कि कब आपके रिजल्ट आ रहे होंगे, ना ही कोई एग्जैक्ट वैल्यू। मैं सीधी बात कर रहा हूं, देखो, क्योंकि मुझे पता है कुछ बच्चे सीरियस होंगे। आप अगर सीरियस हो तो आप यहीं से वीडियो छोड़ के जा सकते हो, बट अगर आपने term 1 की एग्जाम दे दिया है और आपका ध्यान term 2 की तरफ है और आप वेट कर रहे हो कि term 1 का एग्जाम रिजल्ट कब आएगा और मैं उसके बाद फिर term 2 की तैयारी करूंगा, तब ये वीडियो आपके लिए बेटा बहुत ही इंपॉर्टेंट है। So hello everyone, welcome back to Rankers Class 9 10 and NTSE channel, this is Kunal. तो यार रिजल्ट की लगभग इंतजार हम लोग एक महीने या फिर 20 से 25 दिन के आसपास से कर रहे हैं कि आज आएगा रिजल्ट, कल आएगा रिजल्ट, परसों आएगा रिजल्ट। आप डेली डेली यही सारी चीजें सोचते हो कि भैया आखिर कब आएगा रिजल्ट, है ना। डेली आप लोग पूछते भी, बहुत ही माइनॉरिटी स्टूडेंट्स पूछते हैं कि कब आएगा रिजल्ट, बट आ, हमारी जो ऑडियंस है वो that is competitive based है, तो वो अपनी पढ़ाई कर रहे हैं। बट कुछ बच्चे ऐसे हैं जो अभी भी इस बात को लेके बैठे हुए हैं कि अब आएगा रिजल्ट और कब आएगा रिजल्ट, कि जब आएगा रिजल्ट तभी हम तैयारी शुरू करेंगे term 2 की, ठीक है। तो जो एक मैं ओवरऑल आपको एनालिसिस बताने वाला हूं, बहुत ही एग्जैक्ट चीजें होंगी, मैं ज्यादा बात नहीं करूंगा, ज्यादा टाइम वेस्ट नहीं करूंगा, ठीक है। मैंने पहले भी बोल रखा है कि अगर आपको चीजें नहीं लगती हैं, ठीक है, आप अगर पूरी फोकस से पढ़ाई कर रहे हो ऑलरेडी term 2 की, तो आप वीडियो यहीं पर स्किप कर सकते हो, आगे बढ़ने की कोई जरूरत नहीं। बट अगर अभी आप इंतजार में हैं कि term 2 का, सॉरी term 1 का रिजल्ट आएगा भैया, तब हम मूव करेंगे term 2 की तरफ, पहले एक तो पार कर लें, ठीक है। तो बहुत ही ध्यान से देखना है वीडियो, बहुत ही अलग-अलग चीजें, बहुत ही फैक्चुअल चीज मैं बताऊंगा, जो बताऊंगा थोड़ा सा अपना बड़ा भाई होने के नाते उस चीजों को ध्यान से समझना, ठीक है, और अच्छी चीजें समझना। देखो इंतजार लगभग आप 20 से 25 दिनों से कर रहे हो, 20 से 25 डेज से कर रहे हो कि क्या चीजें चल रही हैं, और हमें भी पता है और आपको भी पता है कि पेंडिंग जो रिजल्ट में देरी आ रही है वो पूरी की पूरी सीबीएसई एनालिसिस कर रहा है कि क्या-क्या पेपर लीक हुए थे, क्या क्या पेपर पहले प्रोवाइड कर दिए थे कि गए थे क्या सेंटर्स पे, तो वो सारी चीजें देखने के बाद ही सीबीएसई आपको रिजल्ट ऑफिशियल term 2 का दे रहा होगा, ठीक है। आप कभी यहां देखोगे वहां देखोगे भैया डिजी लॉकर पे आ गया है ना, उमंग ऐप पर आ गया, यहां आ गया, वहां आ गया। तो भाई सीरियसली मैं दिखा दे रहा हूं क्या एक्चुअली में क्या हो रहा है, ठीक है, किस पर आपके आए हैं। जब आप डिजी लॉकर ओपन करोगे तो कुछ इस तरीके का आपको ओवरव्यू दिख रहा होगा, your document your any time, that is हमें पता है सारी चीजें यहां पर अपलोड कर दी जाती हैं। और यहां पर अगर आप थोड़ा सा भी आगे जाओगे तो अभी आपको दिखेगा that is term 1 result soon, ठीक है। अगर मैं इसको रिफ्रेश करूं तो I think वो आ जाएगा। हाँ देखो मैंने रिफ्रेश किया और वो आ गया, that is term 1 result soon का क्या मतलब है कि भैया ये प्रिपेयर कर रहे हैं अपने आप को, ठीक है, आप इसके चक्कर में ना पड़े, ये अपने आप को प्रिपेयर कर रहे हैं कि जब रिजल्ट आएगी तो ऑडियंस, मास ऑडियंस ज्यादा हो जाती है, ठीक है, तो that wise traffic बहुत ही ज्यादा वो हो जाता है, so that's why they are preparing, है ना। ये वो नहीं बोल रहे कि रिजल्ट आ ही जाएगा, आ जाएगा, इसका ये मतलब है भाई कि अगले एक या दो वीक में आपके रिजल्ट आ सकते हैं, मैं जस्ट ये बोल रहा हूं, ठीक है। अब बात आती है भैया कि रिजल्ट आ जाएगा, ठीक है, आप जब भी यहां किसी भी न्यूज को खोलोगे, किसी भी एक न्यूज पर अगर आप जाएंगे दोस्त, ठीक है, किसी पर एक न्यूज पर जाएंगे तो आपको जस्ट यही मिलेगा, ये न्यूज आ रही है, वो न्यूज आ रही है, अब आ रही होगी डेट।
तब आ रही होगी डेट। मैं सीधा सीधा क्या बोलता हूँ कि चाहे जब आ रही होगी डेट, चाहे जब आ रही होगी डेट, हमें नहीं परेशान होना है भैया, रिजल्ट आएगा, we will accept, बस बात खत्म। लेकिन अब ध्यान से यहाँ पर देखिएगा, अब ध्यान से क्या देखिएगा कि भैया आपने term वन तो दे दिया, ठीक है, आपने term वन तो दे दिया, बहुत ही बढ़िया बात है, लेकिन इसमें आपने कितने मार्क्स का पेपर था आपका, 40 मार्क्स का था, ठीक है, बाकी के 20 मार्क्स तो आपके स्कूल के हाथ में वेरिएबल है तो हम उसको भी भूल जाते हैं, लेकिन आपके हाथ में अभी कितना है, तो बेटा term 2 का भी मार्क्स आपके पास कितना है, 40 मार्क्स। क्या ये बात ट्रू है? बिल्कुल ट्रू है कि भैया 40 मार्क्स तो हमने दे दिया है, लेकिन अभी 40 मार्क्स तो मेरे हाथ में ही है, ठीक है। मान लो ये किसी स्टूडेंट का अगर गुड बहुत ही बढ़िया हुआ था एग्जाम, या फिर किसी स्टूडेंट का बैड हुआ था एग्जाम, जो भाई जिसका गुड हुआ था वो तो बेस्ट है भाई कि आपका अच्छा हुआ है, term 2 की तैयारी आप कर भी रहे होंगे और अच्छे तरीके से आपका आ भी रहा होगा। लेकिन अगर भैया आपका बैड हुआ है, ठीक है, बैड हुआ है तो 100 में से लगभग 20 में से आपके जो 20 वेरिएबल होता है that is, उसमें आप लगभग 15 से 18 के आसपास तो चीजें पा ही रहे होते हैं, तो 18 नंबर वो फिक्स रहा। मान लो कि term 2 में, term 1 में घिसते घासते आप 25 से 30 के बीच में अगर आपका रेंज आ गया, इसके रेंज में भी अगर आ गए या फिर 20 के आसपास भी आ गए, तो आप लगभग 40 स्कोर के आसपास आ चुके हो, 40 के आसपास आ चुके हो। अब आपका टारगेट क्या होता है, एक एवरेज स्टूडेंट क्या सोचता है भैया कैसे भी करके हम 75 प्लस 75 प्लस परसेंटेज बना ले, है ना, कैसे भी करके एक एवरेज, एक जो नॉर्मल बच्चे की बात कर रहा हूं मैं, टॉपर तो बेटा 90 के नीचे मानते नहीं है, बट एवरेज की बात मैं कर रहा हूं कि एवरेज स्टूडेंट क्या सोचता है। एवरेज स्टूडेंट सोचता है भैया 75 अगर प्लस हो जाए, ठीक है, सीबीएसई में मुझे पता है कि 90 के नीचे कोई बात नहीं करता, बट मैं उन बच्चों की बात कर रहा हूं जो थोड़ा सा नीचे आते हैं। I know you are intelligent, है ना, I know, but जो नीचे आते हैं भाई उनकी भी बात तो करनी ही पड़ेगी। तो आप अगर ये सोच रहे हो तो आप सोचो कि 18 नंबर आप पहले पा चुके हो स्कूल से मान लो, और यहां पर अगर 25 नंबर भी आप पा चुके हो तो that is आपका 43 मार्क्स यहां से आ गया है। अब 75 लाने के लिए और कितनी मेहनत आपको करनी है, 75 लाने के लिए क्या 32 नंबर और लाना है, तो 40 में से आपको 32 और लेके आना है। तो अब समझ जाओ मेहनत तुम्हें कितनी करनी होगी अगर तुम अच्छा लाना चाहते हो तो। अब तुम समझ सकते हो कि भैया term 2 के लिए कितना मुझे मेहनत करना पड़ेगा, ठीक है। तो थोड़ा सा दिमाग लगाओ, अब वेट मत करो यार कि अब आएगी डेट कब आएगी। थोड़ा सा मैं एग्जैक्ट वैल्यू बताता हूं, बट उसके पहले थोड़ा सा मैं यहाँ पर चीजें बता देता हूं। That is Unacademy Unlock 20 आज तक के लिए ही ऑफर है, मतलब आप कोई भी अनअकैडमी जेई आपका टारगेट हो सकता है कि आईआईटी जेई बाद में या फिर नीट, तो कोई भी अगर प्रिपरेशन आप करना चाहते हो तो वेल सेटल प्लेटफॉर्म है जहां पर आप चीजों को देख सकते हो, पढ़ सकते हो, समझ सकते हो, जितनी भी चीजें आपकी क्लियर कर सकते हो। जो जस्ट अगर आपको ज्वाइन करना है, if you are interested to study on Unacademy, then आप यहां से कर सकते हो। और आप, आपके लिए ऑफर क्या है जनवरी 30 और 31 में, that is आप अगर बाई करते हो using code KPFLIVE, then आपको 20% तक की उस सब्सक्रिप्शन पे चीजें मिल सकती हैं। तो जिन बच्चों को भाई मैं बोलूंगा कि आप किसी प्लेटफॉर्म पे सोचने से बढ़िया आप यहाँ पर एक स्टडी फ्लो में करिए। और क्या-क्या बेनिफिट्स हैं तो बेनिफिट्स एक बार मैं दिखा देता हूं, that is learn from comfort, है ना, आप अपने घर से पढ़िए और अनलिमिटेड एक्सेस होगा आपके पास, टॉप एजुकेटर्स होंगे आपके पास, रेगुलर डाउट क्लियरिंग सेशन होगा, एग्जॉस्टिंग कवरेज ऑफ सिलेबस होगा, मेंटरिंग गाइडेंस होगा, study material, practice test, live test and batch courses. तो ये रहे बेसिक बात जो कि आपको यहाँ पर मिल रहे होंगे। तो मेक श्योर अगर इंटरेस्टेड हो आप तो simply KPFLIVE use code कर लेना, ठीक है, यूज कोड ये कर लेना, उसके बाद आप ज्वाइन कर लेना, जो भी बातें होंगी आप मुझसे डिस्कस कर लेना, ठीक है। अब बात करते हैं भैया डेट्स की। तो देखो अभी तो बात मैं अगर term 2 की करूं आपसे दोस्त, तो term 2 हमारे होने वाले हैं लगभग मार्च के एंड में हो सकते हैं या फिर अप्रैल में हो, उसके लिए भी फिक्स डेट तो हमें नहीं पता है, मुझे नहीं पता, मे बी आपको पता हो, क्योंकि इतने सारे यूट्यूबर्स आपको बताते रहते हैं अब होगा डेट, कल होगा डेट, अभी होगा, अरे अभी कल ही तो था एग्जाम, वो तो आप देखते रहते हो, वो तो बात अलग बात है। लेकिन term 2 के देखो अभी रिजल्ट आए नहीं है, ठीक है, रिजल्ट आए नहीं। और कुछ भाई मेरे जो खास सूत्र हैं, ठीक है, मैं यहाँ पर थोड़ा सा इंडिकेट करना चाहूंगा सोर्सेज, that is आपके जो, आ, इंटरनेट सोर्स है जो भी मिलती हैं, कि term 2 की जो Date Sheet होगी, जो इंफॉर्मेशन होगी, Date Sheet होगी, वो भी फेब में ही आ जाएगी। कहाँ कब आ जाएगी बेटा, वो भी फेब में ही आ जाएगी। फेब के हो सकता है कि फर्स्ट वीक में आ जाए या फिर सेकेंड वीक में आ जाए, ऐसा कुछ बोला जा रहा है, मे बी देखो हो सकता है, या फिर ये आगे पीछे इधर उधर हो सकता है। लेकिन अब दोस्त अगर आप अभी तक सीरियस नहीं है, ठीक है, और इंतजार कर रहे हैं भैया यहाँ रिजल्ट आ जाए, थोड़ा सा हमको स्कोर पता चल जाता है तो हम मोटिवेट हो जाते हैं और अच्छे तरीके से पढ़ाई कर लेने लगते। लेकिन दोस्त एक बात तो तुम समझो, जैसे ही ये आएगा ना ये रिजल्ट, वैसे ही ये भी आएंगे। अगर ये आए तो दोनों भाई साथ ही साथ आएंगे। अब तब आपका दिमाग फटेगा और तब आपको समझ में आएगा भैया करना क्या था मुझे, मैं कर क्या रहा था अभी तक, अभी चीजें मुझे क्लियर ही नहीं है, है ना। लंबा सिलेबस पढ़ना है, सब्जेक्टिव पैटर्न पे अपने आप को समझाना है, और मैंने बताया भी है कि आपको टॉपर्स की तरीके कैसे अपने आप को रिप्रेजेंट करना है। देखो कुछ टिप्स मैं लास्ट में भी दे के जाऊंगा, ठीक है, कि जो कि आपके लिए बेस्ट होगी और बढ़िया होगी, जो कि आप कहीं नहीं पाओगे वो वाली बातें, ठीक है। तो ये बातें हैं भाई, Date Sheet भी आपके फेब में ही आ रही होगी, उसके बाद इतना प्रेशर होगा दोस्त, इतना प्रेशर होगा कि वो प्रेशर आप झेलने के काबिल नहीं रहेंगे। तो मेक श्योर कि ये वाली गलती मत करो आप, ठीक है, क्योंकि पूरा पैटर्न अलग है, आपको चीजें अलग से पढ़नी है, तो प्लीज ये वाली गलती मत करिए कि हम वेट करेंगे कब का, जबकि term 1 का रिजल्ट आएगा तब स्टार्ट करेंगे, वेट करने के बाद स्टार्ट करेंगे क्या, term 2। तो ये गलती अगर आप कर रहे हैं तो प्लीज इसको अभी स्टॉप करिए और अभी आज तुरंत स्टार्ट कर दीजिए। कल से नया महीना शुरू होने वाला है, कल से स्टार्ट करिए या फिर आज से शुरू करिए, वो आपके ऊपर बेटा आप कितनी मेहनत करते हो और कितना आप अपने आप को चेंज करते हो। अब इसके बाद मैं थोड़ा सा और डिस्क्रिप्शन दे दूं, that is आप अगर चैनल से पढ़ रहे हो तो आपके लिए सफलता बैच 2 हम लोग जल्दी लेके आने वाले हैं, ठीक है, term 2 के लिए।
term two के लिए दैट इज़ हो सकता है स्पेलिंग मिस्टेक term टू के लिए तो जस्ट इसके लिए आप वेट भी कर सकते हो और डेट्स अनाउंसमेंट आपकी कर दी गई है, पंद्रह फेब के आसपास आ रहे होंगे, चौदह फेब से हो सकता है शुरुआत हो जाए। तो ये आ रही होगी बट मैंने और भी कुछ तरीका बता रखे हैं दैट इज़ अपने आप को प्रेजेंटेशन आप स्किल अभी से सुधारना करो, भले आपको चीज़ें कम आती हैं, ठीक है? आपको चीज़ें कम आती हैं, कम आती हैं बट आप प्रेजेंटेशन अगर अच्छा कर लेते हो, इसको अगर आप गुड कर लेते हो तो आप स्कोर भी क्या ला रहे होगे, स्कोर भी आप गुड ही ला रहे होगे। तो मेक श्योर ये वाली काम आप इस दौरान ज़रूर करते रहें, जो भी प्रैक्टिस आप करते हो उसमें प्रेजेंटेशन की स्किल को थोड़ा सा आप सुधारते हुए चलिएगा। क्लियर? और इसके लिए मैं वीडियो में यहाँ आई बटन पर आ गई होगी प्रेजेंटेशन स्किल कैसे इंप्रूव करें, वहाँ से देख के अपना चीजें आप करते रहो। तो मेक श्योर लास्ट में भी यही एक टिप दूँगा कि बेटा प्लीज अपनी स्टडी अभी से शुरू कर दो, चीजों को प्रैक्टिस करना शुरू कर दो। बहुत बड़ा सिलेबस नहीं है, दो महीने का समय लगभग आपको मिल रहा होगा, तो उन दो महीने का अच्छे तरीके से यूज करिए और जो भी चीजें नहीं क्लियर हो प्लीज कमेंट बॉक्स में बताइए कि भैया ये वाली चीजें हमें चाहिए। क्लियर? तो आई होप आपके जो भी डिसीजंस होंगे ये न्यूज को लेके अब यहाँ आप नहीं भटकेंगे, आप अच्छे तरीके से अपना पढ़ाई करना शुरू कर देंगे और रिजल्ट जब भी आएगा तब आ ही जाएगा, उसके लिए प्लीज परेशान ना हो। Thank you so much and bye bye.